हेलो दोस्तों स्वागत है आज मेरे चैनल पर सो गाईज आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा कफ सिरफ है जो तोटली आयरवेदिक है आप लोगों से इसका रिव्यू शेयर करूंगी और गाईज इसको मैंने यूज किया मुझे बहुत जादा इफेक्टिव रगा मत बहुत है कि काफी अच्छा है तो मैंने इसको ट्राई किया रियली बहुत अच्छी रिजर्ट्स मिले और गाईज यह कंप्लीटली आयरवेदिक के इसमें उन्हें यूज किया गया है और अगर मैं शेल्फ लाइट की बात करती तो थिरियर्स दे रख है गाईज और यह ज यह छोटी मैंने बोटल परचेस ही क्योंकि मैंने इसको फर्स टैम ट्राई किया था इसकी बड़ी बोटल भी एविलेबल है तो गाईज अभी विंटर में काफी लोग को प्रॉलम हो जाती है कि खासी ठीकी नहीं होती है और बहुत लंबी-लंबी खिस जाती है कफ बहुत ह हो जाता है तो मुझे यह सिरफ काफी अच्छा लगा तो आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए कर आप भी खासी से परिशान है तो आप एक बार ट्राई कर सकते हैं इसको काफी सही लगा काफी एफेक्टिव रिजर्ट लगे और यहां पर गाइस के लिए दी मैंशन लिख के लिए है यह अस्तेमाटिक के लिए भी है और यह लिखा वा है इसमें कि सूधिंग इफेक्ट टे नॉर्मल बिर्फिंग करता है सोठो ठोट को अच्छा करता है रिडूज करता है जो आपका कफबन तर इसको खतम करता है और यहां पर लिखा भी हुआ है कि एपसीमाटि कि first two three ml दे सकते है three times to four time daily with water or milk और children's का यहां पर लिखा हुआ है guys one tablespoon देना है five ml three to four times और adult का भी इसन दिया हुआ है so इसको मैंने use किया है अपने बेटे को भी गया था काफ़े ची results मिलें उसके so guys यह है कप सी रख तो बहुत लोग नहीं भी जानते और काफ़ी मेरे लिए भी नया था इसके results मुझे within two days में ही मिले मुझे two days के अंदर ही खासी जो है 90% improve लगी so मैंने आप लोगों से share कि अगर आप भी इससे problem में है तो इस भाप कर सकते हैं छोड़ी bottle ही purchase करें क्योंकि क्या होते guys कई बार कुछ बहुत सारी medicines market में अविलेबल है और यह अम्रित काई है और क्या होते कई अपनी बॉड़ी होती कुछ की बॉड़ी किसी चीज के लिए suitable होते कुछ की नहीं होती है तो आप try कर सकते हैं इसको अगर आपको से परशान है तो मुझे काफी पसंद आया यह सिरफ मेरा यह experience था प्रड़ के बारे में और price wise भी okay है और Ayurvedi के है इसलिए ज्यादा पसंद है मुझे made in India है mansion लिखाव है और यहाँ पे so thank you so much guys